अपनु स्वागत चे हूँचू यश भक्त आपनी साथ है तमारा नाना के आयो जन्मा मदुद करतो शोव एटले के मनी मैनेजर जमा अपने तमारा खिस्सा ने असर करना रा दरेट पासाओ नी हुँँ डान पुर्वक चर्चा करता हूँ यश यह ने चर्चा मा हजर चूँ आजना एपिसोड नी साथ है एक फेबरुवारीय बजेट आवे हूँ जमा नाना मंत्री है पांच लाख रुपिया नी वार्षिक आवग दरावता लोको माटे टैक्स रिबेट नी जायरा करी चे जायरा थी तमने गटलो फाइदो थवानों चे ए अंगे नी चर्चा करव माटे आपनी साथे खास जुडायला चे फिनांशिल एक्सपर्ट अननाव पट्या अननाव जी आपनो स्वागत चे से एनबसी बजार पर अने खास जी बजेट नी रजुवार थे तियार बाद मनी मानेजर ने घणा बना दर्शकों ना इमेल मड़या चे जमा थी आ एक र बजेट मां अडी लाग रुपिया वाडो टैक्स लेट पांच लाग रुपिया सुधी लवा मा आवयो चे के पांच लाग सुधी नी वार्षिक आवग जेशे टे एटी सी एटी डी जेवी कपा तो पची टैक्स प्री बनवा नी छे आब आब अनननाव जी खास तमें वि टैक्स नी लागे अडी थी पांच लाग पर पांच टका लाग से पांच थी दस लाग पर वीच टका लाग से अने त्री स्टका नो जे स्लाब छे ते दस लाग नी आवा कुप पर छे अवे आ नॉन सीनियर सीटीजन नी बाद छे जे सीनियर सीटीजन चे इमने माटे अड गजनी तारीक मां चे एस लैब मां कोई बदलाव करवा मां आवयो नथी और एज हिसाब बद्धानू टैक्स नू कैल्कुलेशन धसे इटले जे पन इंडिविज्वल होए के वेक्ति होए जे विचार करतो है के शुच टैक्स लैब मां बदलाव करवा मां आवयो चे तो ना येनों आंसर क्लियरली येवो कोई बदलाव करवा मां आवयो नथी वीजी वस्तु एक बदी बेनिफिटो जे तमने मले छे एने गणया पछी तमारी जे टैक्सेबल इंकम आवे ए महत्वनों फिगर बनी जाई छे अने एना जो आनू रेचे के सुआ पांच लाग थी नी चीए के पहली वस्तु तो ए छे के जहरे आपने आपनी आवाक नू क्याल्कुलेशन करता होई है त्यारे आपने ग्रॉस टोटल इंकम लावानी जरूर छे अवे आ ग्रॉस टोटल इंकम सू छे जो तमे जहरे पन कोई पन आवाक कमाओ तो ए एक स्पेसिफिक हेड अंदर ज्या दाया जा है तर्ख희 फर एग्संपल जो तम्हेंस्स टमें अलीस थी आवाक कमाता हो तो ए इनकम फ्रॉम सालरी स्टांडरी ज्याशन काता हो त्यारे इमा तमने अंदर अनिक बेटीट हो вып Já जाया मड़ होई हे लावे फर एक्जाम्पल हू थे हालीस हजान होई एक स बेनिफिट लो तो अमुका फिगर एनी टैक्सेबल रहे चे इतले आ बदी तमें स्टांडर्ड डिदक्शन ने बदा बेनिफिट नो ने बाद करता पची तमारों जे फिगर आवे ते इंकम फ्रम सैलरीज थाए एज रीते तमें जो तमारी पासे कोई हाउस प्रोपर्टी ह तो इमा तमें व्याज ने बदू बाद करी ने पची इमा इंकम फ्रम हाउस प्रोपर्टी आवे जो कोई बिजनेस के प्रोफेशन ने इंकम होई तो तमारी इंकम फ्रम बिजनेस ने प्रोफेशन आवे औने जो कोई एसेट वेची होई, शेर वेचा होई, मूचल फंड प्रापर्टी वेचीफ है गोल्ड वेचीऊ है तो तमने कैपिल गेंस थाए अन्ने चल्ले आब अध्धा माथी हेड माथी कोई पर आवक ना उती है तमारी पर से व्याजनू आवक होए के कोई तमने अनोरेरियम मल्यू है ए बदू तमने इंकम फ्रम अधर सोर्सीज जाए अवे आ बद्धी फिगर ने जारे तमें आड करो छो त्यारे ग्रॉस टोटल इंकम आवे छे आ ग्रॉस टोटल इंकम माथी अजीपन तमें अधिशनल डिदक्शन लाई सको छो अने आ डिदक्शन मोटा भागे रोकानकारो लेता होई छे यले फोर एक्जम्पल जे इंशॉरंस नी पॉलिसी पर प्रीमियम है, 5-year post office time deposit है, 5-year bank नी tax saving fix deposit है, senior citizen saving scheme है, NSE है आ बद्धा मा जो तमें इंकम इले investment करता हो तो दोड लाग सुदी नी तमने डिदक्शन अमा माले छे आ उपरान तमने medical insurance नी प्रीमियम तमें बरता हो तो एमा तमने deduction माले छे आ बद्धा deduction जे section 80 मा आवे छे ए बद्धा ने बाद करया पछी तमने एक net taxable income आवे छे अने आ net taxable income जे छे ए महत्वा नो फिगर छे इटले बद्धा deduction करया पछी जो तमारी आवक 5 लाख के ना थी ओछी होए तो पछी तमने आव रीबेट नो benefit मर से अने तौप पछी तमारो tax नील था से इतले जो तमें आटन बद्धू calculation करया पछी मानों के तमारी net taxable income 7 लाख से तो तमारे तमारो tax पण आर ही तेब द्धा डिडेक्शन पछी तमें तमारी टैक्स एफल इंकम जोई नक की करो किमने बेनिफिट मर्षे के नहीं अरण जी बीजो सवाल नहीं है एपण छे के आप अदू जे confusion छे तेना करने थी ने जे gross total income ने आपड़े बात करिये तेनी calculation कर वी है ले जो जो मैं समझावी हुँ तेम के gross total income एक एक पहलो step छे के a gross total income ने लावा माटे तमारे तमारी बदी income ने भेगी कर वी पड़े छे salaries एक पुछी कदाज तमें थोड़ू व्याज कमाता हो तो income from other sources मान आखो अब अद्धा माँ जारे तमें ए income भेगी करो छो अने मात्र एज हेड नू तमें deduction लो छो एले for example salary calculate करता तमने standard deduction नो लाब मले एटले salary माती standard deduction करीने जे net salary आवे तेने लेवानी एज रीते बहु बदा लोको housing loan नू इंट्रेस भरता होई चे तो एमा जे जो तमारी self occupied property होई तो एमा कोई आवग गणाती न थी ने अवे तो तमारे पासे जो बैग गर होई तो बंदे माथी कोई आवग गणा से ने तम एने gross total income केवा मा आवे चे अने अमा ध्यान राकू जरूरी चे gross total income इतला माटे केवा मा आवे चे कारण के अमा खाली अजी आवकच बेगी करी चे अजी अनी पछी अने एक बदा deduction हो तमने मढवाना चे एटले आ final figure नती आ खाली gross figure चे अने एक gross figure मा तमारे पेल्ला calculate कुछ पड़े कान के एमा थी तमेज प्रदा deduction बाद करो और पची तमारे बीजो figure आवे चे अब दनी वच्चे कास एक सवाल एपन ताय चे के deduction, rebate अने exemption आ त्रणे नी वच्चे नो तफावत बहु महतुपुण बनी जाये चे कारना के खासुए वो confusion आ बदाने कारने चे आ त्रणे वच्चे शुँँ तफावत चे नाने काई रीते जोवु जोई ये काई रीते तेनों महत्तम लावा पड़े उठावा जोई है अवे आखा तमें calculation करता हो इमा तमारे थोड़ो वधारे समय आ डिफरेंस पर तमारे आपड़ो जोए कारान के आ बहु महत्तवानू बनी जाये चे के deduction, rebate अने exemption सुचे कारान के लोको आ त्रोने शब्दा ने गमे त्यारे गमे ते रीते वापरे छे परन टेकनीकली जारे तमें टैक्स नी भाशामा अने समझवा मांकता हो त्यारे आ त्रोने वस्तू एकज न थी एटला माटे जरूरी छे के तमें ए पहला बहुँच क्लियरली समझो के आ त्रोणे वस्तु सूछे अने एनों उप्योग क्या रे थाई छे पहला सौथी महत्वा आपने पहला लईये के एक डिडक्षन जे कोई पन डिडक्षन है टे डिडक्षन तमाराë n ग्रॉस टोटल इंकम माती बात थाई चे इटने एक gross total income माती बात थाई ने पछी तमने कोई net income नी figure आवे चें इटले एटलू समझवानू के जहरे पन तमें deduction बात करो त्यारे ए तमारी आवक माती ओछी थाई चें अने इटला माते ज एनी साथी ए पन समझवानू रहे चें के मोटा भागे कोई deduction नी जे रकम होए ते एक अदाच तमारे माटे गणी मोटी पन होई सके एटले फॉर एक्जाम्पल जे आपने section ATC जे बहुच बदा लोको सामान्य रीते वापरता होई चे ए एक deduction चे अने एमा तमने दोड लाक नी नो benefit माले चे अब आज ये दोड लाक नी रकम जो तमें दोड लाक नो योग्या इंवेस्समेंट करो तो ये दोड लाक नी रकम तमारा आवक मांथी ओछी थाई चे लिए taxable income तमारी ओछी थाई चे एटले deduction दर वक्ते तमारी आवक ने ओछू करे चे एटले, deduction नो सौथी मोटो लाब ए होई छे, कि ए तमारी taxable income ओछी करी नाके छे, एटले, section ATC मा जेमा तम्हें वदा investment करता हो, ए एक deduction छे, आज रीते तम्हें medical insurance नू प्रीमियम भरता हो, ए पण एक deduction छे, जो तम्हें कोई donation कर्यू होए, कोई charitable institution ने, ए पाण एक प्रकार नो deduction छे, एटले, आब दा deduction जारे, तम्हें बाद करी दो छो, तो ए तमारी आवक माथी ओछो थाई छे, एटले, ए पहलो motivos थो छे, अवे जारे अनी सामें तम्हें कोई exemption नी बाद करो, तो ए exemption नो meaning ए थाई छे, के आए actually जे आवक नो भर्ग छे, ते taxable ना थी, एटले, ए अखा तमारा tax ना calculation मा आउतूद ना थी, एटले, जारे कोई हैं के के, आवक exempt छे, एले, for example, हैं कहिए के, tax-free bonds नो जे interest छे, ते exempt छे, एनो meaning ए के, जेपन आ bonds नो व्या जावे, ते तमारे, तमारा income tax नी income calculation मा आड करवानू रहतूद ना थी, एटले, एटले, exemption आखा तमारा tax calculation नी बाहरत जतू रहतूद छे, औने, एक वस तु ध्यान राख़ी जरूरी छे, के तमारे तमारी बद्धी tax-free income add करी ने, अवे तमारे income tax return मा एक special जेग्या छे, के जमारे tax-free income नो पन total आप पानू आई छे, एटले ए जरूर आप पानू, एटले, just because के तमारी पासे एक exemption छे, के tax-free income छे, एनो meaning ये नहीं, के तमें इने ignore करो के भुली जाओ, काराण के तमारे एनो total पन तमारा tax return मा दर्शा वानू रे छे, पन पर्स्ट रीते समझवानी वस्त हुए छे, के exemption थी, तमारा tax नी liability पर के ना calculation पर कोई असर तती न थी, कान के ए आकड़े मा थी बाहर जतो रे छे, अनि सामें त्रीजो ने महत्वानों important जे figure आवे छे, एचे एक rebate, अवे rebate जे छे, तमारा actual tax ना calculation मा थी ओछो थाई छे, deduction तमारी आवक मा थी ओछो थाई छे, rebate जे छे, ए तमारा tax मा थी ओछो करवा मा आवे छे, इटले, इटलू समझी लेवानू के rebate नो जे आखड़ो छे, ते always नानो हसे, कारण के ए tax नो आखड़ो छे, अने ए सिद्धो तमारू बद्धू calculation थाया पछे, एले के तमारी पासे तमारी taxable income आवे पछे, calculation मा तमारे इना पर tax गणवानो रहे छे, इना पर सर्चाज होए, के सैस होए, ए बदू add करी ने, ए बदू माथी rebate नो लाब तमने मड़े छे, अने पछी फाइनली तमारो जे net tax payable छे, ए आवे छे, इटले rebate एक always बहुत मोटो फिगर न थी हो तो, तमने ए रिबेट आलवेज नानू देखा से, कोई deduction जूओ तमें तो ए तमने आकड़ो मोटो देखा से, कारण के आवक माथी लेस थाई छे, रिबेट ना आकड़ो छे, ते always तमारा tax माथी ओछो थाई छे, एटले अत्यारे जे आ बजेट माँ बदलाव करवा माँ आवे छे, इमा जे benefit छे, ते rebate ना बेनिफिट छे, तमारो जे tax payable छे, ते तेनो लाब तमने वधारवा माँ आवे छे, अने जो 5 लाग सुधी नी तमारी आवक होए, इनहा पर जे तमें tax करणो, तो ये पूरे पूरो tax इतले के 12,500 रूपया सुधी नो तमारो tax नी तमने रिबेट मल से, अने आ तमें घठाड़ी सको छो, इतले के तमारो net तमारो जे tax नी liability आवे छे, ते निल थाई जाई छे, जो तमारी net taxable income पांच लाग थी वदू छे, तो अपची तमने आ रिबेट नो लाब मलतो न थी, एतले सपस्ट री ते, आ जे रिबेट नो लाब छे, सेक्शन 87A मा, जे मा वधारो करवा मा आवे छे आ बजेट मा, ए मात्रा एलोको माटे छे, जे लोको नी net taxable income पांच ल 5,00,00 रुपई नी आवग चे, तम्हें पहला पंपंड कहें होंगे बहुँ महत्व पुर्ण रुपणा चे आ 5,00,00 रुपई नी आवग, शा करने 5,00,00 रुपई नी आवग महत्व पुर्णा छे औनी तेन्ने कहे रिए आपट ए ट्रूइट करवू जो है, जो आ 5,00,00 रूपिया नी आवाग एटला माटे महत्वा छे कारण के अनलाइक बीजी बेनिफिट्स एउ नथी के पांच लाग सुधी नो लभ साउने माले छे, मात्र जिने फाइनल फिगर पांच लाग हावे चे एने जा लभ माले छे ने एटला माटे छे, कारण के सरकार फस्ट रिते जे टैक्स बेनिफिट्स नो लभ आपपा माँगे छे, ते मिडल इंकम ग्रूप के लोर टू मिडल इंकम ग्रूप ने आपपा माँगे छे, औने हाई इंकम बाला ने आपपा माँगतों न थी, एटले एक स्पेसिफिक टार्गेट ओडियन्स छे, के जेने माटे आ लभ अने ए लभ मातरा अमुक लोको ने ज माले एटला माटे आ पांच लाख नी आवक नो फिगर राखवा माँगे छे, अवे तमारे एपन समझवू जोए, के जो तमारी आवक वधू असे, तो तमें बिजा बदा अनेक इन्वेस्मेंट करो, तमें अनेक डिड़क्शन नो ल तो अपन तमें नेट तमारी नेट इनकम पांच लाख सुधी नीचे लावी सक्सो नहीं, कारण के जे तमें डिड़क्शन करी सको छो ये लिमिटेड छे, अने एना पर एक कैप मुकवा मावी छे, एटले जेलोको नी आवक वधू छे, तेलोको माटे कोई एक्स्ट्रा ब रहे छे, अने एज रीते इमने टैक्स भरवानों रहे छे, पन जो तमें तमारी आवक ओछी होए, तो तमने टैक्स नो आवक लाव मल से, अने अल्टीमेटली जो तमें पांच लाख सुधी तमारी आवक आवती होए, तो तमने बार जार पंसो रूपया सुधी नो टैक्स मां ओछो बरवानों रहसे अनि एज रकम तमें बीजा एरियाज मां तमें इन्वेस्ट करी सको चो पन अल्टीमेटली आप बेनिफीट इतला माटे रिस्ट्रिक्ट करवा मां आवे चे कारण के ए सव माटे नथी मातर अमुक वर्ग माटे चे के जे अमुक आवक सुधी कमात होई बिल्कुल अब दाएवा खास बेनिफीट्स चे के जे सामान्य व्यक्ती सामान्य वर्गना लोको जे छे तेमने वधार पड़ता ही याँ खास आप आमावे चे अन्या सथेज पनिवान जीर मां समीतिके उचे एक विराम नो विराम बाद आज समगर मुद्धा पर बिल्कुल अब दाएवा खास जे टैक्स ने लेने मुझमानों चे तेने दीने जवाबो आपको मांठे आपनी साथे जोड़ायला चे फिनांचिल एक्सपर्ट अन्याव पंडिया अनों जी भ्रेगवाद आपनों पन स्वागच चे आने खास संतिम आजे समगर कडी छे तेनों सवाल खास ही आए थाए जे के घणाबदा लोकों ने हजुपण एवी कन्फूजिन छे के जे पहला जे महतू के 80 लाग रुपया सुदी टैक्स फ्री अने ते अरबाद नी आ पांच लाग रुपया सुदी आवक टैक्स फ्री अने पच्छी नी जे आवक हशे तेना पर जवे टैक्स चुकवानों रहाशे पड़ा वात योग्य ना थिया या जे छे ते खास आप बनने वच्चे नों तफा वच्च ते आपले समझावे या हाँ, जो तमें आप रकार नी जे टैक्स बेनिफिट होए येनी तरफ ध्यान आपो तो जे लोको सामान्य रिते माने के पांच लाग सुदी नी आवक टैक्स फ्री अने पच्छी ये लोको टैक्स भर से तो ते योग्य ना थि कारण के अत्यारे जे बदलाव करवा मावे चे ते मात्रा पांच लाग सुदी ना जे टैक्सेबल इंकम से तेमने माटे एक रिबेट आप पामावी चे तो जो तमें कोई व्यक्ति हो के जेनी पासे मानों के दस लाग के अग्यार लाग नी आवक होए औने तमें ग्रॉस आवक औने पच्छी ये माती तमें अने अने लाब मरतो नथी एटले लोको ए ए समझवानू के एमनी आवक जो पांच लाग के नी नीचे जाए ने लेवल पर छले टैक्सेबल फिगर जे होए ए नीचे जाए तोज एमने माटे लाब छे अने मुटा भागना लोको नू एउज मानवू छे के पांच लाग सुदी नी स जाओनी आवक टैक्स फरी न थी पांच लाग सुदी नी जेनी आवक तियां आठकी जाए छे टैक्सेबल तेलोको माटे जा बेनिफिट छे इटले मानों के तमें नेट बधू करी ने पांच लाग अने पांच हजार सुदी तमारी टैक्सेबल इंकम आवी गई तो जो एक्चुली अडी लाग थी टैक्स कैल्कुलेट करीने 5 लाग सुधी 5 टका इटले के 12,500 अने बीजा 5,000 पर 20 टका इटले ए रीते तमारे कैल्कुलेट करीने तोटल 3,500 प्लस सेस नो तमारे टैक्स भरवानों रेसे इटले आ वस्तू महत वनी चे 5 लाग थी उपर जाओ एटले के तमारे आ लाब नो जे पन तमने लाब बेनिफिट मली सकतो तो ए छोड़ी देवानों रेसे इटले अमा लोको ए थोड़ू ध्यान राखू पन जरूरी छे कारण के जो कोई व्यक्ती 5 लाग थी थोड़ू कज उपर जाए तो इमनी जे एडिशनल इंकम थाए इना करता एक्चुली इमनों टैक्स पन वधी सके जे थोड़ा फिगर माते ले फॉर एक्जांपल जेम आपने वात करी 5 लाग 5 लाग 5 हजार नी तमारी आवक है तो तमारे एडिशनल 5 लाग नी आवक थाए तो तमारे ले एडिशनल पांच हजार नी आवक है अने 3 ला बंसो टैक्स आपको छो इतले आ वस्तु तमारे ध्यानमा राखी बहु जरूरी छे के जो तमें 5 लाक नहीं आसपास आउता हो तो थोड़ू योग्यारी टेक्स प्लानिंग करो के अमुग वकत कदाज तमार थोड़ी ओची आवाख है तो तमने वदू लाब थाए कारण के इना थी तमारो टेक्स ब आवक वदू असे तो तमने आनो लाब मल से नहीं इतले पांच लाक सूधी नी तमारी टेक्सेबल इंकम होई तो तमें आनो लाब लई सक्सो बिल्कुल तो आशा करें के आजे कंफ्यूजन हतू ते जरूर थी जे दरशक मित्रों ने रोकान करों से तिम नुक्लियर थे समेधी के होशे आपना सवालों ना जवाबों मेडववानों अने एक सवाल इमेल द्वारा आवे होशे आपड़ी पासे आकाश पटेल नो वड़ोद रहा थी तेमने अरणावजी खास पुछूचे के 36-7 वर्ष ना पच्छी ना गोल माटे थे इने 5000 रुपया नी SIP जे तमारे जो भी जोए के तमें आ प्रकार नो लौंग टम गोल चे तमारों तो इने माटे तमारे कया प्रकार ना एसेट क्लास मा रुपान करूँ जोए कारण के गोल लौंग टम छे आन्ने चोथी साथ वर्ष पच्छी ना चे एक्वीटी नो योग्या माध्यम तमें गनी स सदीबात भाट बढ़ाबर चे मेए प्रेशन ए चैके तमारे से कोई एक्टिव फंड लेऊं जोए के तमारे से पैसीब लेऊं जोए अवे एक्टिव फंड मेनेजर नखी करेज़े के कया प्रकार ना holdings हवा जोए fund मा अनि एना आधारे फची fund नो performance आवे छे जारे के passive fund हो है चे के जे मा कोई index ना माध्यम ने replicate करवा माटे investment थाई छे अनि ये suggest करे छे ते एक passive fund छे जी तमें इटलू पन जो ही रहा छो के अनेक fund जी आपड़े त्यां आपड़ू market इटलू बदू develop ना थी के जेने लिदे तमने active investment माँ पन तमने market आउट performance जी जोवा मारे छे येटले मारा इसाबे equity नो माध्यम योग्या छे पन passive fund करता ए जो कोई equity active fund नो selection करे तो MIM ने वधारे लाब थवा बिल्कुल तो आशा करिए कि आपना सवाल ना जेशे ते खूब रस्प्रज जवाब तमने जरूर थी मढ़ो आशे अने अरणव जी आपनो पन खूब खूब आभार अमारी से जोड़ा बदल ने आसमगरे चरशा करवा बदल खास लोकों ना सवालो ना जवाबो ने पांच लाक रूपे नी जे कन्फूजन हती तेने खास दूर करवा माटे थे ने अने साथे जा अपने जणावी देए के परसनल फाइनस ने लगता तमारा सवालो ते आप अमने मोकली शेको छो आपनू नाम शेहर उमर अने फोन नंबर नी साथे तमारे इमेल करवानों रहाशे अमने money.nw18.com पर फेस्बुक पर आप लखी शेको छो आमने facebook.com शेहस slash cnbc बजार पर अने tweet पना आप करी शेको छो twitter.com slash cnbc बजार पर अने आसा तेज हाल बसातलूज मने यशने आप शुरिजाज उतारा हो cnbc बजार